है मैं प्रियंका और आप सभी का स्वागत है हम यंश्मूर में वाटर प्यूरिफायर आपने बहुत तरीके के देखी होंगे लेकिन क्या नॉर्मल वाटर के साथ होट वाटर वाला प्यूरिफायर भी आपने देखा है वेल आज ऐसा ही एक Water Purifier मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये है Beepure का Novo Hot and Normal Water Purifier चलिए वीडियो शुरू करते हैं ये काफी elegant and stylish है और किसी भी kitchen को ये compliment करेगा ऐसा ये दिखता है इसकी capacity है 9L जो की एक medium size से लेके large size की family के हिसाब से बिल्कुल perfect है ये दो outlets के साथ आता है तो एक outlet है normal पानी वाला और दूसरा है गरम पानी का outlet तो गरम पानी का use अगर आपको पानी पीने के लिए करना है, green tea बनाने के लिए, coffee बनाने के लिए या फिर cooking में अगर आपको पानी का use करना है और आपको गरम पानी चाहिए तो आपको बहुत ही आसानी से अपने water purifier में ही purify किया हुआ गरम पानी मिल जाएगा इसमें आपको warm water भी मिलेगा, hot water भी मिलेगा तो side में एक button दिया गया है जिसे on करना है अगर आपको hot water चाहिए तो initial 50 second में आपको warm यानि गुनगुना पानी मिल जाएगा अगर आप एक hard minute रोग जाएगे तो उसके बाद आपको गरम पानी मिलेगा तो कुल मिलाके जादा गरम आपको पानी चाहिए तो यह side में दिया गया है red button इसे आपको जादा देर तक on रखना पड़ेगा इसकी temperature range है 80 degree Celsius to 90 degree Celsius तो 100 degree Celsius पानी का boiling point होता है तो अगर यहाँ पे 80 to 90 की range है मतलब अच्छा खासा गरम पानी आपको इस water purifier से मिल जाएगा यह water purifier RO plus UV plus UF plus copper alkaline है और यह काफ़ी unique feature के साथ आता है जो कि मुझे लगता है कि यह गरम पानी वाला feature है वो one of a kind है हर water purifier में आपको नहीं मिलता है जो कि आपको इस वाले में मिल जाएगा इससे आपको alkaline पानी मिलेगा जिसकी pH range है 7.5 to 8.5 साथ ही में minerals का भी addition होगा जो कि है copper, calcium and magnesium alkaline पानी कभी भी normal purified पानी से better होता है तो health point of view से यह अच्छा है BPR का यह water purifier आता है 8 stage water purification के साथ तो process शुरू होता है sediment filter से और उसके बाद pre filter और carbon filter दोनों मिलकर large particles and chlorine को remove करते हैं next RO membrane heavy metals को remove करता है और साथ ही में जो UV membrane है एक extra layer of protection आट करती है इसका TDS regulator ensure करता है कि पानी के minerals बने रहे और जो copper alkaline filter है वो pH को balance करता है and finally जो इसका UV system है वो बच्चे हुए bacteria and viruses को kill करके पानी को healthy और penalize बनाता है अब बात करते हैं इसके गरम पानी के tap और safety feature की अब घर में बच्चे हो सकते हैं जो कि गरम पानी निकाल रहे और accidentally गरम पानी उनके हाथ वाथ पर गिर जाए तो ऐसे में ये tap एक safety feature के साथ आता है जिसके बारे में मैं आपको बताती हूँ अनलाइक normal water tap जो blue color के indicator के साथ है ये red वाला hot water का है जो कि directly button press पर नहीं चलता अगर आप tap को push करेंगे या open करेंगे तब भी ये नहीं चलेगा इसके लिए पहले आपको इसे इस open position में रखना पड़ेगा और फिर button को press करना पड़ेगा इसके बाद ही ये चलेगा इस वज़े से accidentally गरम पानी नहीं निकलेगा यहाँ पर कुछ LED indicators दिये गए हैं जो certain functions denote करते हैं तो चलिए वो देख लेते हैं सबसे पहला है power on or off का indicator इसके बाद ये purifying मतलब जब तक tank full नहीं होगा पानी purify होगा तो ये on होगा उसके बाद है tank full का indicator पानी पूरा purify होने के बाद ये वाला indicator on हो जाएगा hot water का button अगर आप तबाएंगे तो hot water indicator on हो जाएगा ये water purifier काम करता है 2500 ppm TDS तक तो ये काफी अच्छी लेवल है तो boring का पानी हो, tanker का पानी हो, सबके लिए ये perfect रहेगा अगर आप इसकी price देखेंगे तो इसकी capacity और features के हिसाब से ये काफी affordable range में आता है इसके साथ आपको मिलती है one year की warranty या फिर assurance अब बात करते हैं maintenance की, तो इसका average annual maintenance cost है around 2500 जिसमें इसका sediment filter, carbon filter और copper alkaline module included है बाकी के water purifiers में इस तरह की filters का और annual maintenance का charge around 5000 आ जाता है तो यहाँ पर आपको 50% की almost saving हो जाएगी because इसका annual maintenance cost काफी कम है जब भी आप इसे purchase करेगी तो first time आपको इसका installation करवाना पड़ेगा और इसके installation के charges है 500 रुपीज चलिए अब मैं इसे use करके दिखाती हूँ नॉर्मल पानी आप दो तरह से dispense कर सकते हैं, इस तरह से tap को push करके और दूसरा तरीका है कि tap को उठा कर तो दोनों में से जो आपको ठीक लगी वो आप use करें इस पानी से आप अपना मटका भर सकते हैं आप पर directly भी इसे consume कर सकते हैं अब hot water के लिए सबसे पहली requirement है कि आपका जो tank है वो full हो तो tankful indicator on होने के बाद hot water को on करें और इसे कुछ seconds के बाद अगर आप चलाएंगे button प्रेस करके तो आपको warm water मिलेगा तो इसमें अगर आपको चाहिए ज़्यादा गरम पानी हो तो hot water का button दबाने के बाद आप लगभख एक से लेड़ मिनिट रुके और फिर गरम पानी dispense करें गरम पानी यूज करने के बाद ध्यान से जो hot water वाला button है इसे बंद कर दें तो ये है B.P.O.R. Novo normal and hot water purifier तो best of both आपको इसमें मिलता है बाकी सारी जानकारी तो मैंने वीडियो में already आपको दी है कुछ अगर आप पूछना चाहते हैं तो comment करके पूछ सकते हैं आपको इसके link वीडियो के description box में मिल जाएगी अगर आप कोई वीडियो useful लगा हो तो इसे like करें और home and miss more को subscribe करें मिलता हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई